अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं कि आप एक स्पेसिफिक ब्रीड कैसे पाल सकते हैं। मान लीजिए कि आप में से कोई बंदा ऐसा हो जो बस एक ही किस्म की ब्रीड पालना चाहता हो, तो वो कैसे पाल सकता है। उसके पास ऑलरेडी अगर कुछ ईव्स हैं मतलब दूसरे ब्रीड की, तो उसे परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं, वो उन्हें ना बेचे, बल्कि हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि वो उन्हीं ब्रीड से कैसे आगे बढ़ सकता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए, अगर आप में से कोई भी इंसान कोई भी किस्म की ब्रीड पालना चाहता है तो उसके लिए बस एक ही प्रोसेस है। आपको करना क्या है, जो भी आपके ईव्स है अच्छे अच्छे, उनको आपको रखना है मौजूद। उसके बाद जो भी आप ब्रीड चा-, पालना चाहते हैं उसी किस्म का एक ब्रीडर लेना है क्वांटिटी के हिसाब से। अगर आपके पास दस ईव्स है तो दो रैम लेने हैं कम से कम। अगर आपके पास बीस ईव्स है तो कम से कम तीन रैम जो है आपको लेने हैं, मगर हंड्रेड परसेंट प्योर क्वालिटी के। जो अगर आप मतलब मान लीजिए कि पोल Merino ब्रीड पालना चाहते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट पोल Merino की ब्रीड ब्रीडर जो है आपको लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि उसी रैम से आपको ब्रीडिंग जो है करानी है। आपको अलग रखने हैं अपने sheeps, मतलब दूसरे फार्म के साथ जो है आपको कंबाइन नहीं करना है sheeps को। जब आप अलग रखेंगे तो ब्रीडिंग भी जो है उन्हीं रैम्स से होगी उन ईव्स की जो आपने लाए होंगे। उसके बाद क्या करना है आपको, धीरे धीरे करके आपको देखना है कि कोई ईव ऐसी तो नहीं है जो हंड्रेड परसेंट जो बच्चा जो है रैम पे नहीं दे रहा है। अगर ऐसी कोई ईव होगी तो आपको उसको अलग करके उसको बेचना है या तो अलग रखना है, मतलब कि उससे आपको कोई फ़ायदा नहीं है, वो आपको वैसा लैम नहीं दे सकती जैसा आप चाहते हैं, ठीक। उसके बाद आपको उन्हीं ईव्स को रखना है जो आपको हंड्रेड परसेंट रैम पे ही बच्चा दे रही है। कम से कम दो साल के बाद आप आपकी जो ब्रीड है वो उस आ, उस ब्रीड में तब्दील हो जाएगी जो आप पालना चाहते थे। उसके बाद आप धीरे धीरे करके जो है पुराने ईव्स बेच सकते हो या मतलब दूसरे पर्पज़ के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक। ऐसे ही आप कोई सी भी ब्रीड अगर आप चाहते हैं, कोई सी भी, या तो फुल रिंकल्ड हो गई या फिर पोल Merino हो गई या फिर कॉरिडेल हो गई या फिर लॉन्ग टेलर्ड हो गई प्लेन, तो जो भी आपको ब्रीड पालनी है ऐसे ही करके आप बढ़ा सकते हैं उस ब्रीड को। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा तो शेयर कीजिएगा इस वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिएगा हमारी चैनल को। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए।